पिछले कुछ सालों के दौरान डिजिटल करेंसी या एसेट्स दुनिया भर में लोकप्रिय हुई हैं। हालाँकि पिछले साल तक भारत के पास ऐसी एसेट्स को विनियमित करने या उन पर कर लगाने के लिए कोई स्पष्ट नीति नहीं थी, परंतु अब केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने एक नया गैजेट नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। ये Indian website e gazette dot N I C dot in पर देखने को मिलता है। मनी लॉन्ड्रिंग प्रावधानों के तहत भारत सरकार द्वारा देश के क्रिप्टो करेंसी क्षेत्र को कवर किया गया है। माना जा रहा है कि यह निर्णय डिजिटल संपत्ति की निगरानी को मजबूत करने के हिस्से के रूप में लिया गया है। वित्त मंत्रालय की ओर से जारी नोटिफिकेशन में कहा गया है कि क्रिप्टो ट्रेडिंग पर एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के प्रावधान लागू होंगे। वर्चुअल डिजिटल एसेट्स और करेंसी के बीच एक्सचेंज और डिजिटल एसेट का ट्रांसफर इस एक्ट के तहत कवर किया जाएगा। यानी कि यह खुशी की बात है कि क्रिप्टो को एक तरह से लक्ष्मी होने का सम्मान मिल गया है। सीधा नहीं तो उल्टा ही सही, जैसे कि इस कानून के नाम में ही मनी शब्द है और क्रिप्टो महाराज तो इसी कानून के तहत कवर किया गया है, तो कम पढ़ा लिखा हुआ इंसान भी इसको अब रुपए की तरह महत्वपूर्ण समझेगा। जिस प्रकार भौतिक दुनिया में रुपए पैसे को छू सकते हैं और उसके कायदे कानून है, ठीक उसी प्रकार वर्चुअल विश्व में ये क्रिप्टो लक्ष्मी देवी होते हैं, ऐसी मान्यता किसी के मन में होगी तभी उसके कायदे कानून भी बनना शुरू हो गए हैं, ऐसा लगता है। अब जिनको ये वर्चुअल विश्व समझ में नहीं आ रहा, वो बच्चों को थ्री गेम खेलते हुए देखेंगे और उनसे गेम के बारे में कुछ प्रश्न पूछेंगे तो अपने आप धीरे धीरे सब पता चल जाएगा। उस गेम में कुछ एक्स्ट्रा पावर या चीज़ें खरीदनी हो तो कॉइन्स खरीदने होते हैं, परंतु ये क्रिप्टो का व्याप सिर्फ गेम तक सीमित नहीं है। अभी इस वीडियो के टॉपिक पर फोकस करते हुए आगे बढ़ेंगे। डिजिटल करेंसी और डिजिटल एसेट्स यानी एनएफटी नॉन फंजिबल टोकन ने पिछले कुछ वर्षों में वैश्विक स्तर पर काफी पहुंच बनाई है। क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज जो के लॉन्च होने के साथ इन डिजिटल एसेट में व्यापार कई गुना बढ़ गया है। हालांकि पिछले साल तक भारत के पास इस तरह के डिजिटल क्लास की संपत्ति को विनियमित करने या कर लगाने पर कोई स्पष्ट नीति नहीं थी। लोग पैसों से एनएफटी खरीदते थे और बेचते भी थे। जो प्रॉफिट होता था उसको दूसरे क्रिप्टो में या फिएट करेंसी में कन्वर्ट करके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर भी करते थे। भारतीय रिजर्व बैंक ने तो देश में क्रिप्टो करेंसी को वैध बनाने के खिलाफ सावधानी बरतने की चेतावनी तो दी ही है। पिछले साल सरकार ने क्रिप्टो ट्रेडिंग टैक्स नियम लागू किए थे, प्रॉफिट पर 30 परसेंट और 1 परसेंट ट्रांजैक्शन टैक्स। लेकिन अब ये कानून के बाद डिजिटल करेंसी के जरिए जो अवैध व्यापार होता था उस पर लगाम लग सकती है। कई मौके पर क्रिप्टो करेंसीज का इस्तेमाल टेरर फंडिंग और काला धन छुपाने के लिए किए जाने की खबरें आती रही है और माना जा रहा है कि इसी को रोकने के लिए सरकार ने यह कदम उठाया है, जो कि देश के हित में ही है। सरकार चाहती है कि जिस तरह देश में बैंक और शेयर बाजार जैसे क्षेत्र एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के कानून का पालन करते हैं, ठीक उसी प्रकार क्रिप्टो एक्सचेंज या डिजिटल एसेट प्लेटफॉर्म भी करें। तो एक तरह से ये जारी की गई अधिसूचना में से संकेत मिलता है कि सरकार भी क्रिप्टो करेंसी के व्यापार को पूर्ण रूप से विनियमित करने का इरादा रखती है। आगे और भी कानून बन सकते हैं और समय समय पर इसमें सुधार भी हो सकते हैं। क्रिप्टो करेंसीज के लिए मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े रूल्स लागू करने से देश के बाहर इनके ट्रांसफर की मॉनिटरिंग करने का अधिकार मिलेगा।
जी ट्वेंटी की अध्यक्षता रखने वाले भारत ने इस सेगमेंट के कारण बड़े रिस्क से निपटने के लिए एक ग्लोबल एग्रीमेंट पर ज़ोर दिया है। पिछले वर्ष के अंत में आरबीआई के गवर्नर जी ने कहा था कि क्रिप्टो करेंसी के साथ कोई वैल्यू नहीं जुड़ी और यह मैक्रो इकोनॉमी और वित्तीय स्थिरता के लिए रिस्क है। इससे पहले भी आरबीआई की ओर से क्रिप्टो पर बैन लगाने की मांग की जा चुकी है। आरबीआई ने क्रिप्टो करेंसी के बारे में लगभग चार वर्ष पहले सर्कुलर जारी किया था। उसके रेगुलेशंस के तहत आने वाली एंटिटीज पर ऐसे इंस्ट्रूमेंट में डील करने को लेकर रोक लगाई थी। हालाँकि लगभग दो वर्ष पहले सुप्रीम कोर्ट ने आरबीआई के इस सर्कुलर को खारिज कर दिया था। सरकार की ओर से क्रिप्टो करेंसीज पर तैयार किए जा रहे कंसल्टेशन पेपर के लिए वर्ल्ड बैंक और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ से भी इनपुट लिए जा रहे हैं। पिछले साल जारी हुई फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट में कहा गया था कि फाइनेंशियल सिस्टम के अधिक डिजिटलाइज्ड होने के साथ साइबर रिस्क भी बढ़ रहे हैं और इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। इसमें बताया गया था कि क्रिप्टो करेंसीज एक स्पष्ट खतरा है। किसी भी चीज़ की वैल्यू अगर किसी एसेट के आधार के बिना केवल विश्वास पर होती है तो वह सट्टेबाजी ही कहलाती है। दोस्तों, अभी सात मार्च को जारी किए गए prevention of money laundering act 2002 यानी कि PMLA के प्रावधानों के अनुसार भारत में क्रिप्टो एक्सचेंजों को सभी लेन देन की सूचना देनी होगी। सभी लेन देन का रिकॉर्ड बनाए रखना होगा और स्पष्ट कहें तो कम से कम पाँच सालों के लिए दस लाख रुपए से अधिक के सभी कैश लेन देन की रिकॉर्ड या उसका हिसाब बनाए रखना ज़रूरी है। क्रिप्टो और अन्य संबंधित कंपनी में काम करने वाले व्यक्तियों को केवाईसी और मनी लॉन्ड्रिंग विरोधी नियमों का पालन करना होगा। मतलब छुपकर कुछ नहीं करना है। क्रिप्टो करेंसी क्षेत्र के विशेषज्ञों ने इस कानून का स्वागत किया है। विशेष रूप से एनएफटी जैसी डिजिटल संपत्ति का संचालन करने वाले एक्सचेंजों से जो सर्कल जुड़ा हुआ है, उन्होंने भी इस फैसले को सही बताया है। फिर भी थोड़ी चिंता यह है कि क्रिप्टो करेंसी का कोई एक रेगुलेटर नहीं है, जिस प्रकार से शेयर बाज़ार के लिए सेबी है। मित्रों, ये आदेश को क्रिप्टो को नाबूद करने के रूप में न देखकर पॉजिटिव रूप से देखें तो इस आदेश को सरकार द्वारा औपचारिक रूप से क्रिप्टो को विनियमित करने के रूप में देखा जाना चाहिए। जो होता है अच्छा ही होता है। केवाईसी को लागू करने की आवश्यकता का भी स्वागत करना चाहिए। यह क्रिप्टो लेन देन में अधिक पारदर्शिता लाएगा और स्कैम करने वाले या क्रिप्टो की गड़बड़ी करने वालों की संख्या को कम करेगा। कानून बनने से सजा का डर भी रहता है। तो क्रिप्टो एक्सचेंजेस और इंटरमीडियरीज जो वीडीए की डीलिंग के साथ जुड़े हुए हैं, उनको ज़्यादा असर होगा। जिस तरह bank, financial institution, real estate और ज्वेलरी सेक्टर को रिपोर्टिंग एंटिटी का दर्जा दिया है, उसी तरह ये एक्सचेंजों को भी रिपोर्टिंग एंटिटी का दर्जा दिया है। तो कोई भी शंकास्पद ट्रांजैक्शन होता है तो उन एक्सचेंजों को भारत सरकार की फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट को बताना होगा। अगर नहीं बताया तो उन एक्सचेंजों पर एक्शन लिया जाएगा। दोस्तों, वीडीए का मतलब है वर्चुअल डिजिटल एसेट और PMLA का मतलब है prevention of money laundering act. Money laundering यानी विदेशों में पैसों का गैरकानूनी ट्रांजैक्शन जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग में गिना जाता है।
अब वर्चुअल डिजिटल एसेट को इसके अंदर शामिल करने से इस कानून का व्याप बहुत बढ़ जाएगा। इसको कंट्रोल करना भी जरूरी था। आइए अब PMLA के तहत कौन सी चीजें समाविष्ट हैं वो देखते हैं। पहला है वर्चुअल डिजिटल एसेट का फिएट करंसी में एक्सचेंज, समझो क्रिप्टो का रुपये पैसों में या डॉलर में रूपांतरण करना। दूसरा है वर्चुअल डिजिटल एसेट का एक से अधिक रूपों में विनिमय, यानी एक क्रिप्टो का दूसरे क्रिप्टो में एक्सचेंज करना या स्वैपिंग करना। तीसरा है वर्चुअल डिजिटल एसेट का ट्रांसफर, यानी क्रिप्टो को किसी दूसरे व्यक्ति को देना या फिर अपने ही किसी और निजी वॉलेट में ट्रांसफर करना। चौथा है वर्चुअल डिजिटल एसेट को सुरक्षित रखना या एडमिनिस्ट्रेशन करना या ऐसे संसाधनों या उपकरणों का उपयोग करना। ये खासकर एक्सचेंजों के लिए है और जो फिजिकल वॉलेट है वो भी मान सकते हैं। पांचवा है वर्चुअल डिजिटल एसेट की ऑफर और सेल के संबंधित फाइनेंस सर्विसेज के प्रोविजन में भाग लेना। ये शायद आईसीओ इनिशियल कॉइन ऑफरिंग की बात है। तो कुल मिलाकर आप जो भी करें, देखिए शब्द कोई भी हो, चाहे क्रिप्टो चाहे एनएफटी या वर्चुअल डिजिटल एसेट, आप किसी भी तरह सरकार से छुपाकर ये प्रवृत्ति न करें। भारतीय क्रिप्टो एक्सचेंज में भी पैन कार्ड या आधार कार्ड से केवाईसी करवा लेना उचित रहेगा, क्योंकि बिना केवाईसी किए हुए क्रिप्टो के लेन देन पर अब मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज होगा। ऐसे देखा जाए तो भारत की कुल जनसंख्या में से कुछ लाख लोगों को क्रिप्टो की जानकारी है, उसमें से भी करोड़पति लोग बहुत ही कम है जो हर रोज़ लाखों रुपए का ट्रेडिंग क्रिप्टो में करते हैं। तो ये कानून भारत के उन नागरिकों के लिए है, उन एक्सचेंजेस के लिए है जहां से हर रोज़ लाखों रुपए का ट्रेडिंग क्रिप्टो में होता है। अभी तक गुप्त रूप से करोड़ों रुपये विदेशों में जा चुके हैं, शायद बहुत बड़ा लॉस भी वो करते होंगे या फिर उनके साथ चीटिंग भी हो सकता है जिसकी कहीं कंप्लेन नहीं हो सकती। इस तरह क्रिप्टो करेंसी और इससे संबंधित मुद्दों पर सरकार ने ये एक महत्वपूर्ण फैसला लिया है। इस फैसले के बाद देश में अब क्रिप्टो करेंसी के जरिए किसी अवैध काम को अंजाम देना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि डिजिटल संपत्तियों पर निगरानी कड़ी हो जाएगी। भारत के मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट से जुड़े कानून अब क्रिप्टो करेंसी का बिजनेस करने पर भी लागू होंगे। इससे प्रशासन को देश की सीमाओं के बाहर जो डिजिटल एसेट ट्रांसफर होगी उस पर निगरानी करने में मदद मिलेगी। एक तरह से हमारा कितना पैसा बाहर जा रहा है और कितना प्रॉफिट मिल रहा है उस पर टैक्स गिनने में सहायता मिलेगी, देश को इनकम होगी। दोस्तों कुछ और जानकारी, जैसे कि पाई को भविष्य में एक्सचेंज पर बेचने से क्या हमको टैक्स देना पड़ेगा, क्या ये कानून लागू होगा, कोई भी क्रिप्टो कॉइन की मोबाइल में या कंप्यूटर में माइनिंग या एनएफटी की बाय सेल करने पर क्या टैक्स लगेगा, और भी कई सवाल अभी भी मन में कुश्ती कर रहे हैं, इसलिए ये जानना जरूरी है जो हम धीरे धीरे जानेंगे। तो नया नया ज्ञान प्राप्त करते रहें और अपडेट रहकर प्रसन्न रहें, metamitra से जुड़े रहें। मेरा मित्र metamitra. जय हिंद, जय भारत।